आप सभी को नमस्कार मित्रों, ये जो आप देख रहे हैं ये कचनार है और ayurveda में कचनार अपना ही एक महत्व रखता है। हालांकि इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं और बहुत सारी औषधियों में काम में आती है। इसके नाम कुछ ayurveda में इस तरह से हैं। संस्कृत में नाम इसका कांचन, रक्तपुष्प, कांतड़, कनक प्रभ, कचनार, कोविदार इत्यादि है। हिंदी में कचनार कहते हैं और ये कम से कम पंद्रह से बीस फुट के आसपास पेड़ होता है। ये दो तरह के होते हैं, एक सफ़ेद फूल के और दूसरे कुछ बैंगनी से होते हैं जो पीलापन लिए होते हैं। अब इसके गुणधर्म के बारे में मैं आप सभी को बताना चाहूँगा। ayurveda के मत के अनुसार कचनार जो है, लाल कचनार, ये शीतल, सारक, अग्निदीपक, कैसेली, ग्राही, कफ, पित्त, वर्ण, कृमि, कंठमाला, कुष्ठ, वात, गुदाभ्रम और रक्तपित्त को दूर करने वाली है। इसके फूल शीतल, कसैले, रूखे, ग्राही, मधुर तथा हल्के, पित्त, क्षय, प्रदर, खांसी और रक्तपित्त आदि को दूर करने में उत्तम कार्य करते हैं। सफ़ेद कचनार ग्राही, कसैली, मधुर, रुचिकारक, क्षय, श्वास, खांसी, पित्त विकार, रक्त विकार, क्षय, प्रदर आदि रोगों में बहुत अच्छा काम करती है। और अभी अभी ये जो वीडियो मैं जहाँ पे बना रहा हूँ, यहाँ पे किसी माताजी से मुझे पता चला है कि बारिश के दिनों में इसकी जो पत्ते हैं, ये कोमल कोमल आप देख रहे हैं, ये कोमल पत्ते हैं, इन कोमल पत्तों की सब्जी बना के खाते हैं यहाँ पे। और ये बरसों से परंपरा है कि ये इसकी सब्जियां बना के खाई जाती हैं। हालांकि माताजी की जो उम्र थी वो करीब करीब अस्सी के आसपास थी। आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ इसके बारे में बता देना चाहता हूँ जिसका प्रयोग आप कर सकते हैं। आंतों में अगर कीड़े हो जाएं तो उसके लिए इसकी छाल अथवा इसकी कलियों का क्वाथ बनाकर पीने से आंतों के कीड़े मर जाते हैं। यदि फोड़े हों, इसकी जड़ का चावल के धोवन के साथ पुटिल यानी पोटली बना के बांध लें तो फोड़े पककर फूट जाते हैं। दांतों की पीड़ा हो अगर, इसकी लकड़ी का कोयला बनाकर दंत मंजन करने से दांतों के दर्द ठीक हो जाते हैं।
खूनी बवासीर मिश्री और मक्खन के साथ इसकी कलियों का चूर्ण बनाकर चाटने से तथा जामुन और मोलश्री और कचनार की छाल का काढ़ा बनाकर पीने से, गुदा को धोने से बवासीर मिटती है। गंडमाला में चावल के धोवन के साथ कचनार की छाल को मिलाकर इसका सौंफ का भुरता बना लें और इसकी लेप करें तो गंडमाला रोग में इसका लाभ होता है। मित्रों, आशा और उम्मीद करता हूं कि आप सभी को ये जानकारी पसंद आएगी और आप सभी ने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, क्योंकि आने वाले वीडियोस में और भी बहुत सारे आ, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। कैंसर में भी ये बहुत अच्छा काम करता है। मार्केट में इसके बहुत सारी बनी हुई चीज़ें मिलती है, जैसे कचनार गुगुल, कचनार घनवटी, कचनार कसाय, ऐसे तमाम चीज़ें मिलती हैं मार्केट में। मैंने इससे पहले कचनार गुगुल का एक वीडियो डाला हुआ है, उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के साथ मैं ऐड करूंगा। आप उस वीडियो को देख के और इस वीडियो का लाभ ज़रूर उठाएं। आगे और कचनार के बारे में मैं आप सभी को बताऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।